इस्राइल ने एक ही दिन में हमास और हिजबुला को बड़े जटके दिये 31 जुलाई दोहजर चौबिस को तड़के सुबै हमास के मुखिया इसमाईल हानिये की इरान की राजधानी तहरान में मौत हो गई वहीं इसी दोरान लिबनान की राजधानी बेरूत में हिजबुला के टॉप कमांडर फौज शुकूर की इस्राइली एर स्ट्राइक में जान चली गई और इसी हमले से हिजबुला को एक बहुत बड़ा जटका लगा है क्योंकि फवाद हिजबुला प्रमुक का दाया हात और सलाकार था लेकिन अब हिजबुला ने भी इसका करारा जवाब दिया है हिजबुला ने इसराइल के मेट जोवा सेटल्मेंट पर दरजनों ग्रेट टाइप रॉकेट से हमला किया हिजबुला का कहना है कि उसने ये हमला शमा कजबे पर आईडिएफ के हमले के जवाब में किया है जहा और मेटजोवा में हवाई हमलों के सायरन भजने लगे इस हमले को लेकर इस्राइली मीडिया ने कहा कि लिबनान की तरफ से पश्चिमी अलजलील पर कई रॉकेट सायर किये गए वहें जब हिजबुल्ला ये हमले कर रहा था तब इस्राइल के लड़ाकु जहाज दक्षणी लिबनान के हवाई शेत्र में घुसकर हमले कर रहे थे और इन जेट्स ने वादी हसन और जेगबीन राम्या और एता अलशाप पर कई हवाई हमले की जिसमें हिजबुल्ला को भारी नुक्सान होने की खबर है आपको यहाँ पर यह भी बता दे कि दक्षणी लिबनान के शामा के बाहरी हिस्से में आईडियाफ ने हमला किया था जिसमें चार सीरियाईश और नार्थियों की मौत हो गई और कई लोग घायल हुए है इस हमले को लेकर लिबनान के स्वास मंतराले का कहना है कि हमले में पांच लिबनानी नागरिक भी घायल हुए है वह हिजबुल्ला कमांडर फ्वाज शुकूर की हत्या पर हिजबुल्ला प्रमुख हसन नसरल्ला ने बड़ा ऐलान किया नसरल्ला ने कहा है कि हमारे कमांडर की हत्या का ऐसा बदला लिया जाएगा कि इसरायल रोएगा इसरायल ने हमारे मिलिटरी चीफ फ्वाज शुकर और हमास के मुखिया इसमाइल हानिये की हत्या करके सभी रेखाएं पार कर दी है इजडायल एक साथ सभी फ्रंट से एक बड़े हमले के लिए तैयार रहे वही नस्रला के इस ब्यान पर इज्रायली पीम बेंजामिन नितन्याहू ने दो टूक कह दिया है कि इजडायल किसी भी स्थिती के लिए पूरी तरह तैयार है रक्षात्मक और आक्रात्मक दोनों तरह की स्थिती हम किसी भी शेत्र से हमारे खिलाफ किसी भी आक्रामक कारेवाई के लिए बहुत भारी कीमट चुकाएंगे आपको बता दें कि इन हालातों के बीच इसरायल और हिजबुला लगातार जंग के और करीब आ चुके हैं और इनमें एक भी चिंगारी दोनों के बीच युद्ध भड़का सकती है आप